हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की अपडेट यहाँ पे जो है महाजेनको की तरफ से, Maharashtra state power generation company limited, यहाँ पे इन्होंने फ्रेशर्स के लिए अपडेट निकाली है। बहुत बढ़िया वैकेंसीज है और यहाँ पे आपको जो है अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे मराठी भी कंपलसरी है, लेकिन आप आराम से तीन साल बाद इसकी एग्जाम दे सकते हो, जॉब करते करते, कोई इश्यू नहीं है। तो सारे के सारे आप में से जो भी है एलिजिबल है, एंड तक वीडियो को देखना। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो बात करेंगे important criteria and eligibility, detail में समझ लेंगे ताकि आपको पता चल जाए अप्लाई करना है या नहीं। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना अगर आप कोई भी अपडेट मिस नहीं करना चाहते हो। अगर फ्रेशर हो, ये चैनल बिल्कुल आपके लिए है। और हाँ, लाइक भी जरूर से कर देना और शेयर करो यार, आजकल बहुत कम व्यूज आ रहे हैं एंड I hope आप समझ पा रहे होंगे, तो अपने दोस्तों को शेयर कर दो, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। सो, यहाँ पे अगर डिस्कस करें तो सबसे पहले तो इन्होंने जो है स्ट्रीम वाइज यहाँ पे डिटेल दी हुई है। जैसे कि मैकेनिकल की जो वैकेंसीज है वो उसका टेबल अलग है, इलेक्ट्रिकल का अलग है, इंस्ट्रूमेंटेशन का अलग है, और यहाँ पे डिपार्टमेंटल Candidates का भी जो है टेबल अलग है। और यहाँ पे जो है अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, डिप्लोमा वालों का भी टेबल अलग से दिया हुआ है। तो करीब करीब अगर हम काउंट करें तो 600 के करीब वैकेंसीज है। तो सबसे पहले तो आपको तीन टेबल दिख रहे होंगे, electrical, mechanical and instrumentation, women reservation, फिर यहाँ पे स्पोर्ट्स पर्सन, जनरल और S C, S T, open, E W S पूरा डिटेल में दिया हुआ है। आप यहाँ पे वीडियो को पोस्ट करके यहाँ पे पूरा देख सकते हो। ऐसे ही डिपार्टमेंटल Candidates का है, लेकिन अगर आप हो तो यार आप तो बहुत अच्छे से जानते हो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप खुद भी चेकआउट कर सकते हो। जूनियर इंजीनियर मतलब डिप्लोमा वालों का भी टेबल आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे ये है पूरा क्राइटेरिया। अब आप में से जो दूसरी फील्ड से बिलोंग करते हैं, दूसरी ब्रांचेस से बिलोंग करते हैं, वीडियो यहाँ पे छोड़ सकते हैं। मेरा यहाँ पे शुरुआत में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताने का मेन मकसद यही है। अब ऐसे तो नहीं कर सकता हूँ ना कि वीडियो शुरू होते ही बोल दूं कि ये ब्रांच वाले वीडियो छोड़ दो, ऐसे अच्छा भी नहीं लगता है और व्यूज भी तो लाना है ना। अब यहाँ पे देखते हैं मैकेनिकल से कौन सी कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल है। तो यहाँ पे मैकेनिकल वाले जो है इंजीनियरिंग, प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल हो गया, प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल हो गया, थर्मल हो गया, मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन हो गया, एलिजिबल हो। ऐसे इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन सबकी यहाँ पे आपको डिटेल दिख रही होगी। सो मैकेनिकल के अंदर जो डिप्लोमा वाले हैं उनकी भी यहाँ पे स्ट्रीम्स के बारे में बता दिया है, तो ये आप चेकआउट कर सकते हो, ये स्क्रीनशॉट डिस्प्ले हो रहा है। अब यहाँ पे मैकेनिकल ब्रांच की बात हो ही रही है तो आपको बता दूं, GATE 2023 एंड 24 की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, मैकेनिकल फील्ड से बिलोंग कर रहे हो, तो आपके लिए GATE Mechanical का पूरा Video Lecture का पूरा कोर्स, यानी कि सारे कोर्स सब्जेक्ट्स सारे सब्जेक्ट्स के Video Lectures, E-books एंड यहाँ पे आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल नाइन में मिल जाएगी। जी हाँ, आपने सही सुना, ये कोई क्लिक बेट नहीं है, ना ही कोई एक्स्ट्रा चार्ज है, यहाँ पे कोई टाइम लिमिट का भी इश्यू नहीं है, मतलब कि एक दो महीने का नहीं है। यहाँ पे आपको पूरा एक साल के लिए कोर्स की एक्सेस मिलेगी जो जनरली मिलती है और इसकी वैल्यू मार्केट में बीस से पच्चीस हजार है। लेकिन यहाँ पे वेल अकेडमी पे हमने सोचा इसको बहुत अफोर्डेबल रखते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा इसका जो बेनिफिट है वो ले सके। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, पूरा कोर्स ट्रिपल नाइन में आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन की लिंक एक बार जरूर से चेक कर लेना। अब यहाँ पे ये एप्लीकेशन जो है महाजेनको का 17 नवंबर यानी कि कल ही जस्ट ओपन हुआ है और इसकी लास्ट डेट 17 दिसंबर है। एक महीने का टाइम है, आराम से आप अप्लाई कर सकते हो। नाउ सिलेक्शन प्रोसेस पे आते हैं कि किस तरीके से सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है और सैलरी। तो सैलरी की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने बता दी है कि भाई आपका पे आउट जो है वो पे ग्रेड टू के हिसाब से रहेगा असिस्टेंट इंजीनियर में, जो कि यहाँ पे डिग्री वालों की फील्ड ब्रांच है, और यहाँ पे जूनियर इंजीनियर जो कि डिप्लोमा वाले हैं उनका यहाँ पे thirty seven three four zero pay grade three रहेगा। और ये जो अमाउंट मैंने कहा वो बेसिक पे है, अलाउंस वगैरह जब हम ऐड करेंगे, लेट सपोज पे ग्रेड टू के अंदर forty nine two one zero basic पे है, अलाउंस वगैरह सब ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा 75 से 85,000 के बीच में, जो कि बहुत अच्छा है। और क्लियरली मेंशन किया है फॉर आउटसाइड नो एक्सपीरियंस, मतलब डिपार्टमेंटल Candidates को एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी, आपको कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ पे अप्लाई करने की फीस भी इन्होंने रखी हुई है। तो भाई यहाँ पे जूनियर इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर दोनों के लिए फीस है और 800 प्लस जीएसटी इन्होंने दी हुई है for open category and reserve candidate and EWS including EWS 600 plus GST. और जूनियर के लिए यहाँ पे 500 एंड 300 है। तो आपको यहाँ पे अगर मैं मान लूँ ओपन कैंडिडेट हो, डिग्री वाले हो, तो 800 प्लस जीएसटी आपको पे करने होंगे। सो, यहाँ पे फीस हर किसी के लिए है, एस सी एस टी वालों के पास से भी ये फीस लेने वाले हैं। अब आते हैं सिलेक्शन प्रोसेस पे। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो कंडक्ट किया जाएगा जनवरी 2023 में और इसमें होने वाली है सबसे पहले तो ऑनलाइन टेस्ट। और ये जो टेस्ट है ये एक से ज्यादा सेशंस में भी हो सकती है, मतलब आपकी एक से ज्यादा टेस्ट ली जा सकती है। और इसके बारे में और ज्यादा डिटेल्स नहीं दी है, बस इतना कहा ऑब्जेक्टिव टेस्ट रहेगी और जो आपने कॉलेज में पढ़ा है, मतलब कि जो डिसिप्लिन आप जिस डिसिप्लिन से बिलोंग करते हो उसके रिगार्डिंग आपकी जो है टेस्ट रहेगी। और यहाँ पे आपका जो इवेल्युएशन है वो दो तरीके से किया जा सकता है। अगर इंडिविजुअल टेस्ट, अलग-अलग टेस्ट ली जाएगी तो इंडिविजुअल टेस्ट का स्कोर जो होगा उसके हिसाब से भी किया जाएगा एंड दूसरा टोटल पे भी किया जाएगा। तो दो आपको क्राइटेरिया फेस करने पड़ेंगे और उस हिसाब से फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। नाउ सिलेक्शन प्रोसेस की कंडीशन आपको समझ में आ गई होगी, इसके बाद इंटरव्यू भी हो सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट जो इन्होंने कहा है कि स्टाइपेंड के बारे में, मतलब कि आपको सैलरी तो 75 से 85 के बीच में मिलेगी, लेकिन पहले 52 वीक्स के लिए आपकी ट्रेनिंग होगी, जिसमें जो असिस्टेंट इंजीनियर होंगे उनको ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के तौर पर रखा जाएगा और जो जूनियर इंजीनियर होंगे उनको डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के तौर पर रखा जाएगा और बाद में आपको ये डेजिग्नेशंस मेन जो असिस्टेंट इंजीनियर है वो मिलेंगे। अब आपको जो है 22,000 पर मंथ आपको मिल जाएंगे शुरुआत में एक साल के लिए और डिप्लोमा वालों को 18,000 पर मंथ मिल जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा एंड आपकी पहले तीन साल के लिए आपको जो है इस तरीके से पे आउट मिल जाएगा। अब इन्होंने दो चीजें की हुई है। अब इन्होंने कहा है कि after training for the first three years selected candidate has to work compulsory at Mahagenco's any thermal plant. अब ये जो है ऐसा हो सकता है कि पहले तीन साल के लिए आपको थर्मल प्लांट पे काम करना जरूरी है, उसके बाद आपको जो है एक साल और काम करना होगा या दो साल काम करना होगा, क्योंकि इनका क्राइटेरिया टोटल पांच साल का है। आपको पांच साल सर्विस देनी होगी क्योंकि सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड रहेगा पांच लाख का, अगर आप छोड़ते हो तो फाइव लाख रुपीज आपको पे करने होंगे। सो ये जो चीजें हैं वो आपको ध्यान में रख के अप्लाई करना होगा, लेकिन सैलरी बहुत अच्छी है तो आपको ऐसा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अप्लाई कर सकते हो। अब अप्लाई कैसे करना है, ऑफिशियल वेबसाइट, उसके लिंक वगैरह सब कुछ मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे आपको सब कुछ डिटेल में मिल जाएगा। वहां से आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो एंड चेकआउट कर सकते हो। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, चेक करना मत भूलना। और हाँ, GATE Mechanical की भी लिंक दी हुई है, वो आपको ट्रिपल नाइन में पूरा कोर्स मिल रहा है, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, तो उसको भी चेकआउट करना ना भूले। That's it for today. उम्मीद करता हूं सबको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है और भी वीडियोस चाहिए, बस एक ही काम करना है, सब्सक्राइब कर लेना है ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट Job Update में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।